Hello dear student, how are you? I am Arvind R. Now welcome to you in my online platform. Today we have to discuss next topic of optics. आज हम बात करेंगे किसकी, Ray Optics में लेंस की, है ना। तो एक तो हम आज पढ़ेंगे लेंस की, what do you mean by the lens, ठीक है। दूसरी बात हम बेसिकली बात करेंगे जो लास्ट टॉपिक आपका रहा, आ, कल हमने कहाँ तक पढ़ा था, पूर्णांतरिक परावर्तन तक पढ़ा था। तो पूर्णांतरिक परावर्तन में हमको लास्ट टॉपिक जो पढ़ना था वो पढ़ना था ऑप्टिकल फाइबर, प्रकाशिक तंतु। तो आज हम बात करेंगे उसके बाद <clears throat> सबसे पहले चर्चा करते हैं किसकी, प्रकाशिक तंतु की, कि प्रकाशिक तंतु क्या होता है, है ना। देखते हैं हम प्रकाशिक तंतु के बारे में कि प्रकाशिक तंतु क्या होता है। तो हमने हेडिंग लिखी प्रकाशिक तंतु, प्रकाशिक तंतु ऑप्टिकल फाइबर। अगर प्रकाशिक तंतु की बात करें कि ये क्या होगा, तो एक ऐसा उपकरण जिसकी सहायता से दृश्य एवं श्रव्य संकेतों को, क्या बताया, एक ऐसा उपकरण जिसकी सहायता से दृश्य एवं श्रव्य संकेतों को लंबी दूरी तक संचरित किया जा सकता है, उसे प्रकाशिक तंतु कहते हैं। क्या बताया, एक ऐसा उपकरण जिसकी सहायता से दृश्य एवं श्रव्य संकेतों को लंबी दूरी तक संचरित किया जा सकता है, उसे क्या कहते हैं हम, प्रकाशिक तंतु। अगर प्रकाशिक तंतु की संरचना की बात करें, प्रकाशिक तंतु में और सबसे पहले सिद्धांत की बात करते हैं। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि सिद्धांत आपसे पूछा जा सकता है। प्रकाशिक तंतु का क्या पूछा जा सकता है, सिद्धांत। तो अगर हम इसके सिद्धांत की बात करें तो ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। सिद्धांत क्या है, प्रकाशिक तंतु, प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक, प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन की, पूर्ण आंतरिक, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना पर कार्य करता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना पर कार्य करता है। ठीक है, क्या बताया, प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना पर कार्य करता है। इस बात का ये मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, इसका ध्यान रखें। प्रकाशिक तंतु क्या बताया कि एक ऐसा उपकरण जिसकी सहायता से दृश्य एवं श्रव्य संकेतों को लंबी दूरी तक भेजा जा सकता है, उसको प्रकाशिक तंतु कहते हैं। सिद्धांत क्या है, प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिघटना पर क्या करता है, कार्य करता है। अगर हम इसकी संरचना की बात करें प्रकाशिक तंतु के, देखिए संरचना इसकी कुछ कैसे बनेगी, तो कुछ इस प्रकार की संरचना इसकी होती है, ध्यान दें।
चलो ऐसे बना लेते हैं। प्रकाशिक तंतु की अगर हम संरचना की बात करें कि संरचना किस प्रकार की होगी, तो प्रकाशिक तंतु में कांच या क्वार्ट्ज की बनी हुई एक तंतु होती है। इस प्रकार से कांच या क्वार्ट्ज की बनी हुई यहाँ पे क्या होती है, एक तंतु होती है। कांच का या क्वार्ट्ज का क्यों बनाते हैं? कांच का या क्वार्ट्ज का इसलिए बनाया जाता है क्योंकि इसकी क्या होती है, कांच की या क्वार्ट्ज की अगर हम बात करें तो कांच या क्वार्ट्ज की जो प्रत्यास्था है वो काफ़ी अधिक होती है, इस कारण से क्वार्ट्ज की सबसे ज़्यादा होती है। तो इसमें क्या होता है, कांच या क्वार्ट्ज का बना हुआ एक तंतु होता है। किसका बना हुआ होता है, कांच का या क्वार्ट्ज का। तो कांच का या क्वार्ट्ज का बना हुआ एक तंतु होता है जिसके जो एक अच्छी गुणवत्ता का होता है, ठीक है, कांच का या क्वार्ट्ज का बना हुआ एक अच्छी गुणवत्ता का तंतु होता है। ऐसे कई तंतु, लाखों तंतु मिलकर एक प्रकाशिक पाइप का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं? प्रकाशिक पाइप का। इसके आंतरिक भाग को, तंतु का जो आंतरिक भाग होता है उसको हम कहते हैं क्रोड। आंतरिक भाग को क्या कहते हैं? क्रोड। इसके बाहर वाले भाग को कहते हैं क्लैडिंग। क्लैडिंग। आंतरिक भाग को कहते हैं क्रोड, उसके बाहर जो भाग होता है उसको कहते हैं क्लैडिंग, और इसके ऊपर जो भाग होता है उस पर किसी पदार्थ का लेपन कर देते हैं जिसको हम कहते हैं बफर कोटिंग। बफर कोटिंग। तो आपको क्या बताया, प्रकाशिक तंतु में कांच या क्वार्ट्ज का बना हुआ एक पाइप होता है, मतलब एक तंतु होता है, कांच या क्वार्ट्ज का बना हुआ एक अच्छी गुणवत्ता का तंतु होता है, ठीक है, जिसमें ऐसे लाखों तंतु मिलकर एक पाइप का निर्माण करते हैं जिसको हम कहते हैं प्रकाशिक पाइप। इसके आंतरिक भाग को क्रोड कहते हैं, बाहर क्लैडिंग होता है, ऊपर बफर कोटिंग। तो मतलब प्रकाशिक तंतु की संरचना कुछ इस प्रकार से होती है कि इसके आंतरिक भाग को क्रोड कहते हैं जिसका अपवर्तनांक क्या होता है, कम, और बाहर वाले भाग का अपवर्तनांक क्या होगा, ज़्यादा, ताकि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा सके। कार्यविधि की बात करें तो कार्यविधि देखें तो जब कोई प्रकाश किरण तंतु के किसी एक सतह पर आपतित होती है तो सबसे पहले प्रकाश किरण का क्या होता है, अपवर्तन। जब कोई प्रकाश किरण तंतु की सतह पर आपतित होती है तो सबसे पहले इस प्रकाश किरण का अपवर्तन होता है। फिर जैसे अपवर्तित प्रकाश किरण आंतरिक सतह पर टकराती है तो आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा होने पर तंतु की विभिन्न सतहों से प्रकाश का कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। इस प्रकार से कई बार इसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और इस प्रकार से ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बाद दूसरी सतह से बाहर निर्गत हो जाती है या बाहर निकल जाती है। ठीक है, क्या बताया, यदि आपतित प्रकाश किरण, कार्यविधि में क्या लिखेंगे कि प्रकाशिक तंतु के एक सिरे पर प्रकाश किरण जब आपतित होती है तो सबसे पहले प्रकाश का क्या होता है, अपवर्तन।
क्या होगा? सबसे पहले प्रकाश का अपवर्तन, फिर अपवर्तन के पश्चात प्रकाश किरण जो है तंतु की सतह पर आपतित होती है। यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा हो तो विभिन्न सतहों से इसका बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बाद ये दूसरी सतह से निर्गत हो जाती है। इस प्रकार से ये प्रकाशिक तंतु क्या है, कार्य करता है। फिर इसके उपयोग की बात करें तो प्रकाशिक तंतु का उपयोग दृश्य एवं श्रव्य संकेतों को लंबी दूरी तक भेजने के लिए, लंबी दूरी तक संचरित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके दूसरे उपयोग की बात करें तो प्रकाशिक तंतु जो है, प्रकाशिक तंतु का उपयोग एंडोस्कोपी नामक चिकित्सा पद्धति में भी किया जाता है। किसमें करते हैं? एंडोस्कोपी नामक चिकित्सा पद्धति में। तो ये आपका बात हुई किसकी? प्रकाशिक तंतु की। इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो नेक्स्ट हमको टॉपिक पढ़ना है इसमें लेंस, जो आपके सिलेबस में है। देखिए लेंस को अगर हम डिफाइन करें कि लेंस क्या होगा, सबसे पहले परिभाषा देखते हैं हम किसकी, लेंस की। लेंस, लेंस क्या होगा? एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम। लेंस क्या होता है? एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम जिसकी दोनों सतह गोलीय अथवा एक सतह गोलीय एवं एक समतल होती है, उसे लेंस कहते हैं। फिर से सुने, लेंस क्या बताया? एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम, एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम जिसकी दोनों सतह गोलीय अथवा एक सतह गोलीय एवं एक समतल होती है, उसे हम क्या कहते हैं? लेंस कहते हैं। तो ध्यान दें, एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम जिसकी दोनों सतह गोलीय अथवा एक सतह गोलीय एवं एक समतल होती है। एक सतह कैसी होगी? गोलीय होगी एक, और एक कैसी होगी? समतल होगी। उसको हम क्या कहेंगे? लेंस कहेंगे। ये हो गया आपका लेंस। यहाँ पर बात करें तो एक गोलीय हो गई और एक समतल हो गई, इसको हम क्या कहते हैं? लेंस। तो आपको क्या बताया लेंस क्या होगा? एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम जिसकी एक सतह गोलीय एवं एक समतल होती है, उसे हम लेंस कहते हैं। ऐसे भी बना सकते हैं हम लेंस को इस तरह से। तो ये भी पारदर्शी अपवर्तक माध्यम हो गया। दोबारा से बढ़िया सा लेंस बनाते हैं। क्या बताया लेंस? एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम, क्या बताया? एक ऐसा पारदर्शी अपवर्तक माध्यम जिसकी दोनों सतह गोलीय अथवा एक सतह गोलीय एवं एक समतल होती है, उसे हम क्या कहते हैं? लेंस कहते हैं। ऐसे देखें, ये गोलीय सतह हो गई और ये समतल सतह हो गई। ये आपका क्या कहलाता है? लेंस कहलाता है। बात समझ पा रहे हैं? फिर देखें लेंस को बेसिकली हम दो तरह से डिवाइड करते हैं, दो तरह से विभाजित करते हैं लेंस को। कौन कौन से? एक होता है अवतल, अवतल लेंस और दूसरा होता है उत्तल लेंस।
लेंस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अवतल लेंस और दूसरा क्या होता है, उत्तल लेंस। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे अवतल और उत्तल की, तो अवतल लेंस या उत्तल लेंस की बात करें सबसे पहले कि उत्तल लेंस क्या होता है। तो देखिए उत्तल लेंस क्या होता है, वह लेंस जिसका मध्य भाग उत्तल लेंस, वह लेंस जिसका मध्य भाग मोटा एवं जो किनारों पर पतला होता है। क्या बताया, वह लेंस जिसका मध्य भाग मोटा एवं जो किनारों पर पतला होता है उस लेंस को हम क्या कहते हैं, उत्तल लेंस कहते हैं। इस तरह से बना दीजिए, वह लेंस जिसका मध्य भाग मोटा एवं जो किनारों पर कैसा होता है, पतला होता है, उस लेंस को कौन सा लेंस कहते हैं, उत्तल लेंस कहते हैं। ये हमने उत्तल लेंस बना दिया, ठीक है। दूसरा होता है अवतल लेंस, ये अपवर्तक सतह है। अवतल लेंस की बात करें तो वह लेंस जिसका मध्य भाग पतला, सॉरी, वह लेंस जिसका मध्य भाग कैसा होगा, पतला होगा और किनारों पर क्या होगा, मोटा होगा, उसको हम क्या कहते हैं। देखो, जिस वह लेंस जिसका मध्य भाग पतला एवं जो किनारों पर क्या होगा, मोटा होगा, उस लेंस को हम क्या कहेंगे, उत्तल लेंस कहेंगे। कुछ इस प्रकार के भी बनाया जा सकता है। हम अवतल लेंस को थोड़ा सा इस प्रकार से शेप दे सकते हैं, इस तरह से। ये भी एक इसका भाग हो गया, ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर हम अवतल बनाते हैं तो अवतल कुछ इस प्रकार का बनेगा, ऐसे। ये आपका लेंस कौन सा हो गया, अवतल लेंस हो गया। तो अवतल लेंस में आपको क्या बताया कि वह लेंस जिसका मध्य भाग पतला, ठीक है, एवं जो किनारों पर मोटा होता है, मध्य भाग तो पतला होगा और किनारों पर कैसा होगा, मोटा होगा, उस लेंस को हम क्या कहेंगे, अवतल लेंस कहेंगे। तो ये उत्तल हो गया, वो अवतल हो गया। ये बात समझ पा रहे हैं आप? लेंस आपको दो प्रकार का बताया, एक अवतल और एक उत्तल। तो क्या बताया, वह लेंस जिसका मध्य भाग मोटा, किनारों पर पतला, अवतल लेंस होगा, सॉरी उत्तल लेंस होगा। अवतल क्या होगा, जो मध्य भाग पतला और किनारों पर मोटा होगा, इस लेंस को क्या कहेंगे, अवतल लेंस कहेंगे, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट आगे बात करते हैं। तो फिर लेंस से संबंधित कुछ परिभाषाएं पढ़ते हैं। लेंस से संबंधित कुछ परिभाषाएं कि लेंस से संबंधित क्या-क्या परिभाषाएं होंगी, उनकी बात करते हैं हम। तो हमने नेक्स्ट टॉपिक क्या लिया, लेंस से संबंधित परिभाषाएं। लेंस से, लेंस से संबंधित परिभाषाएं।
लेंस से संबंधित परिभाषाएं। लेंस से संबंधित परिभाषाओं में सबसे पहली परिभाषा की जो बात करेंगे उसको कहेंगे हम क्या? मुख्य अक्ष। क्या कहेंगे? मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष। तो हम देखेंगे लेंस में दो गोलीय सतह होती हैं। कितनी सतह होती हैं गोलीय? दो। जैसे एक सतह तो ये हो गई और दूसरी सतह ये हो गई, सॉरी, इस तरह से दो गोलीय सतह होती हैं लेंस में। कितनी गोलीय सतह होती हैं? दो। ऐसे देख लें, ये दो गोलीय सतह हो गई। अगर आप इतना और इतना भाग कट कर देंगे तो आप समझ पा रहे होंगे ये लेंस हो गया। जैसे कि चलो सिंपल बना के दिखाते हैं। मान लो एक ये गोलीय सतह हो गई आपके पास में और एक ये गोलीय सतह हो गई आपके पास में। इसका केंद्र हो गया आपका ये सी वन और इसका केंद्र हो गया आपका क्या? सी टू। बाकी की ये लेंस का निर्माण हो गया। आप इतना सेक्शन इसका हटा दें तो आप समझ पा रहे होंगे कि हाँ बिल्कुल ऐसी तरह से लेंस की संरचना आती है। इस तरह से हमने इसके दोनों भागों को हटा दिया। फिर से समझें क्या बताया आपको, मुख्य अक्ष क्या होता है? लेंस के दोनों वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली रेखा को। इसकी एक रेखा तो यहाँ आएगी ये सी वन और एक केंद्र इसका यहाँ होगा सी टू। अगर आप समझ पा रहे हैं तो देखें लेंस का भाग कितना है, ये लेंस है, ये ये लेंस है। तो किसी भी लेंस में दोनों वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली जो रेखा है, कौन सी रेखा है? वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को लेंस का मुख्य अक्ष कहते हैं। तो ये वक्रता केंद्र मिल रहे हैं दोनों, ये क्या कहलाएगा? लेंस का मुख्य अक्ष कहलाएगा। तो फिर से ध्यान दें, लेंस का मुख्य अक्ष क्या कहलाता है? लेंस के दोनों वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा, क्या? लेंस के दोनों वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को लेंस का मुख्य अक्ष कहते हैं। तो ये मुख्य अक्ष बन गया। क्या बन गया? ये मुख्य अक्ष हो गया। बात समझ पा रहे हैं? दूसरी बात आती है मुख्य अक्ष के बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे तो मुख्य फोकस। मुख्य फोकस, तो देखिए मुख्य फोकस की बात करें कि मुख्य फोकस क्या होगा। तो मुख्य फोकस की अगर हम बात करते हैं कि मुख्य फोकस कहते किसे या मुख्य फोकस होता क्या है, तो देखिए मुख्य फोकस की अगर हम बात करें कि लेंस में मुख्य फोकस से पहले मुख्य अक्ष हो गया, पहले प्रकाशिक केंद्र पढ़ते हैं। प्रकाशिक केंद्र, फिर मुख्य फोकस पढ़ेंगे, प्रकाशिक केंद्र। तो प्रकाशिक केंद्र क्या होता है? लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित एक ऐसा बिंदु, लेंस के किस पर? मुख्य अक्ष पर। इसको मिला दिया हमने, क्या कहेंगे? लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित एक ऐसा बिंदु, लेंस के मुख्य अक्ष पर, लेंस पर स्थित एक ऐसा बिंदु जिस पर आपतित होने वाली प्रकाश किरण बिना अपवर्तित हुए सीधी निकल जाती है। प्रकाश किरण का कोई अपवर्तन नहीं होगा। तो आपको क्या बताया? लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित एक ऐसा बिंदु जिस पर आपतित होने वाली प्रकाश किरण लेंस से बिना अपवर्तित हुए सीधी निकल जाती है, इसको प्रकाशिक केंद्र कहते हैं, ओ से प्रदर्शित करते हैं। ये तो बात हुई हमारी अवतल लेंस की। अगर हम उत्तल लेंस की, अवतल लेंस में इसी बात को लिखें तो देखो कुछ ऐसा होगा, ठीक है। क्या देखो कुछ इस तरह से बनाएंगे हम, इस तरह से ये बन गया। तो आपको क्या बताया, यहाँ से हमने इस पॉइंट को ज्वाइन कर दिया, यहाँ से इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। ये इसका केंद्र हो जाएगा। यहाँ पे ये लाइट रे आ रही है और सीधी निकल गई बिना अपवर्तित हुए। तो आपको क्या बताया, लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित एक ऐसा बिंदु जिस पर आपतित होने वाली प्रकाश किरण बिना अपवर्तित हुए सीधी निकल जाती है, उसको क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष कहते हैं। तो क्या इतनी बातें समझ पा रहे हो? इसके बाद हमें कुछ और परिभाषाएं पढ़नी है। ये तो मुख्य अक्ष हो गया और प्रकाशिक केंद्र हो गया, ठीक है, बिना अपवर्तित हुए सीधी निकल जाए तो प्रकाशिक केंद्र। और हम इसके बाद कुछ और डेफिनेशंस पढ़ेंगे इसमें, जैसे प्रथम मुख्य फोकस, द्वितीय मुख्य फोकस, फोकस दूरी, ठीक है। उसके बाद फिर हम इसके रचना के नियम पढ़ेंगे। तो आप इतना पढ़ के आइएगा, कल फिर से मिलते हैं एक और क्लास में, तब तक के लिए thank you.